यूएई ने 10 वर्षीय पासपोर्ट सेवा को किया है लॉन्च। भारतीय को होगा काफ़ी ज़्यादा फायदा। क्या कुछ है इसके बारे में चलिए बताते हैं। तो नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल uae khabar पर। देखिए, uae Passport प्राधिकरण ने आधिकारिक तौर पर अमीराती पासपोर्ट की वैलिडिटी को 10 साल तक बढ़ाने की घोषणा की है। पहचान, नागरिकता, सीमा शुल्क और बंदरगाह सुरक्षा के लिए संघीय प्राधिकरण के अनुसार यह नई सेवा सोमवार यानी कि 8 जुलाई 2024 यानी आज से लागू हो गई है। यह सेवा 21 वर्ष और उससे अधिक आयु के नागरिकों के लिए उपलब्ध होगी। अरब अमीरात में अभी तक पासपोर्ट की वैलिडिटी जारी होने की तारीख से 5 वर्ष तक थी। खलीज टाइम से 26 वर्षीय अमीराती फातिमा अल बलूशी ने कहा कि यह इस बात का एक और उदाहरण है कि हमारे नेता हमेशा अपने नागरिकों के जीवन को बेहतर बनाने के तरीकों की तलाश करते हैं। मैंने हाल ही में दुबई एयरपोर्ट पर 30 मिनट से भी कम समय में अपना पासपोर्ट रिन्यूअल कराया था। अल ऐन में रहने वाले निवासी ने बताया है कि कैसे 10 साल की वैलिडिटी पीरियड बढ़ने से उसे और उसके परिवार को राहत मिलेगी, क्योंकि वह कभी-कभी पासपोर्ट का रिन्यूअल कराना भूल जाती है। महिला ने कहा कि हम अपने व्यस्त कार्यक्रमों की वजह से कभी-कभी पासपोर्ट की समाप्ति से पहले रिन्यूअल कराना भूल जाते हैं। समय सीमा बढ़ाए जाने से हमें काफ़ी सहूलियत मिलेगी। दुबई में रहने वाले 34 वर्षीय नागरिक अहमद खलीफा ने कहा कि यूएई में ऐसी नीतियों को लागू करने का एक लंबा इतिहास रहा है जो अपने लोगों के लिए जीवन को और अधिक सुविधाजनक बनाती है। उन्होंने कहा कि यह नई नीति लोगों के जीवन को और अधिक सुविधाजनक बनाने के लिए सरकार के प्रयासों का एक उदाहरण मात्र है। खलीफा का मानना है कि 10 साल की वैलिडिटी लंबे समय में यूएई के नागरिकों के समय और प्रयास को बचाएगी। प्राधिकरण में पहचान और पासपोर्ट के महानिदेशक मेजर जनरल सुहैल जुमा अल खैली ने स्पष्ट किया है कि 10 साल की वैधता 21 वर्ष या उससे अधिक आयु के नागरिकों तक ही सीमित है। 21 वर्ष से कम आयु वालों के लिए 5 साल का पासपोर्ट जारी किया जाता रहेगा। नए 10 वर्षीय अमीराती पासपोर्ट मौजूदा पासपोर्ट की तरह ही जारी किए जाएंगे। नागरिक नई सेवा के लिए आ, तब आवेदन कर सकते हैं जब उनके मौजूदा पासपोर्ट की अवधि समाप्त हो जाए या जब तक उसके सभी पेजेस पूरी तरह से उपयोग नहीं हो जाते हैं। मैं बता दें, यूएई के नागरिकों के पास अपने नए 10 वर्षीय पासपोर्ट को रिन्यूअल कराने के लिए कई सुविधाजनक ऑप्शन हैं। डोमेस्टिक लेवल पर वे general directorate of residency and foreigners affair की तरफ से संचालित अपने स्थानीय पासपोर्ट कार्यालय के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं।
आपातकालीन नवीनीकरण के लिए नागरिक अबू धाबी और दुबई और शारजाह दुबई हवाई अड्डों पर पासपोर्ट कार्यालयों में जा सकते हैं। ये केंद्र तत्काल आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए 24 घंटे और 7 दिन खुले रहते हैं। विदेश में रहने वालों के लिए नई 10 वर्षीय पासपोर्ट सेवा यूएई दूतावासों और वाणिज्यिक दूतावासों के माध्यम से भी उपलब्ध है। दुबई में सड़क पर रहने को मजबूर हुए दो भारतीय। देखिए, आजाद नगर थाना क्षेत्र के बगनसाही रोड नंबर सात के निवासी फारूक और आफ्ताब आलम अंसारी नामक दो युवक दुबई में फंस गए हैं। दोनों के परिजनों ने एसएसपी से दोनों को वापस लाने की गुहार लगाई है। इस संबंध में परिजनों ने एसएसपी से मिलकर उन्हें लेकर शिकायत दी है। बता दें, शिकायत में बताया गया है कि मानगो में एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के संचालक आमिर ने दुबई की एक अच्छी कंपनी में नौकरी दिलाने का झांसा दिया था। दोनों युवकों से आमिर ने पचहत्तर पचहत्तर हजार रुपए लिए थे। इसके बाद विगत एक जून को दोनों ने मुंबई से दुबई के लिए उड़ान भरी। दुबई पहुंचने के बाद दोनों को पता चला कि जिस कंपनी में उन्हें काम करने को कहा गया है वह दूसरी कंपनी है और वेतन भी कम है। कंपनी ने दोनों से एक अग्रीमेंट भी साइन करवाया जिसमें लिखा गया है कि दो साल से पहले कंपनी नहीं छोड़ सकते। अगर दो साल से पहले कंपनी छोड़ी तो छः हज़ार दिरहम यानी लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपए देने होंगे। जब फारूक और आफ्ताब ने विरोध किया तो कंपनी ने दोनों को निकाल दिया और दोनों के पासपोर्ट भी जब्त कर लिए हैं। अब दोनों दुबई के ही सड़कों पर किसी तरह अपना जीवन यापन कर रहे हैं। दोनों के दुबई का वीज़ा दो जुलाई तक ही है। परिजनों ने बताया है कि इस संबंध में एजेंट आमिर से भी मिले, लेकिन आमिर ने कंपनी को रुपए देने पर ही जोर डाला है। परिजनों ने बताया है कि जब इस संबंध में आजाद नगर थाना गए तो पुलिस ने शिकायत नहीं ली, जिस कारण उन्हें एसएसपी की शरण में आना पड़ा है। एसएसपी ने आजाद नगर थाना प्रभारी को मामले की जांच के लिए आदेश भी दिए हैं। बता दें, ये पहला ऐसा मामला नहीं है। अभी इस हफ्ते में हमने आपको लगभग तीन खबर ऐसी दी है जहां पर यूएई में जाके लोग फंस गए हैं। जनपद मऊ का भी एक मामला हमने बताया था जहां पर एक पिता सामने आए जो कि अपने बेटे को गल्फ कंट्री यूएई से छुड़ाने के लिए पीएम मोदी और विदेश मंत्री से गुहार लगा रहे हैं। पिपराती निवासी संजय सिंह उर्फ भीष्म दा, दादा नाम के ये व्यक्ति हैं और ये किसान हैं और इनका बेटा विशाल सिंह 20 महीने पहले रोजगार की तलाश में दुबई गया था। एजेंट के मुताबिक उनको इंजीनियर बनना था, लेकिन इंजीनियर का कार्ड मिलने के बाद उनको तीन महीने तक ऐसे ही घुमाया गया और सैलरी स्लिप पर क्रेडिट कार्ड लेकर तीन लाख का भारी भरकम लोन ले लिया गया, जिसके बारे में विशाल को पता नहीं लगा। लेकिन जैसे ही तीन महीने बीते उसको एक कमरे में नज़रबंद कर दिया गया और फिर शुरू हो गया विशाल पर जुल्मों का सिलसिला।
दुबई के शारजाह में फंसे विशाल के साथ हैदराबाद का एक और शख्स भी था। साथ में कानपुर देहात की युवती भी उसके साथ बंद है। सभी लोग धोखेबाजी का शिकार हुए थे। एक ही कमरे में तीनों को बंद किया गया है। हैदराबाद निवासी युवक की भूख और प्यास से तड़पकर मौत हो चुकी है, जिसके बाद महिला और विशाल अभी भी नज़रबंद है। दोनों का वीज़ा भी चार महीने बाद एक्सपायर हो जाएगा। नौकरी देने वाला एजेंट फ़ोन नहीं उठा रहा है। इसी बीच विशाल सिंह ने वीडियो कॉल कर अपने पिता को आपबीती सुनाई है, जिसके बाद पिता मदद की गुहार के लिए पुलिस पर के पास पहुँचे और उन्होंने विदेश मंत्रालय और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी गुहार लगाई है कि आखिर उनके बेटे को वापस बुला लिया जाए। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि कैसे लोग यूएई जा रहे हैं और फंस जा रहे हैं। ऐसे में अगर आप जा रहे हैं तो कॉन्ट्रैक्ट प्लीज़ पढ़ें, उसके बाद ही उस पर साइन करें, नहीं तो आपका भी जो हश्र है वो आफ्ताब और उसके फ्रेंड जैसा हो सकता है। अबू धाबी में कार में आग लगने से पांच की मौत। देखिए, पुलिस ने संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में सड़क दुर्घटना के बाद कार में आग लगने से मरने वाले पांच बांग्लादेशी नागरिकों के शवों की पहचान के लिए डीएनए परीक्षण करने का सोचा है और इसके लिए कपड़ों के नमूने कलेक्ट किए गए हैं। ढाका के दोहर और नवाबगंज उपजिलों के पांच प्रवासी रविवार को कार दुर्घटना में मारे गए हैं। मृतकों की पहचान इबादुल इस्लाम, जिनकी उम्र 35 वर्ष थी, मोहम्मद राशिद, जिनकी उम्र 32 वर्ष बताई जा रही है, मोहम्मद राना जो कि 30 साल के थे, मोहम्मद राजू जो कि 28 वर्षीय हैं और मोहम्मद हीरा मियाँ जो कि महज 22 साल के थे। इनकी पहचान आ, मतलब जो पांच शव मिले हैं उनकी पहचान इनके रूप में हुई है। अबू धाबी में बांग्लादेश दूतावास में श्रम परामर्शदाता हजरत सबीर हुसैन ने कहा कि शवों की पहचान के तुरंत बाद उन्हें बांग्लादेश भेज दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि कार पूरी तरह से जल गई थी और उसमें पांच लोग सवार थे। शव पूरी तरह जल गए। शब्बीर ने कहा कि पुलिस के फॉरेंसिक विभाग द्वारा उनके अजमान स्थित आवास से उनके कपड़ों के नमूने की जांच की जा रही है। उन्होंने कहा कि पहचान के बाद दूतावास शवों को घर भेजने के लिए यूएई अभियोक्ताओं से आउट पास के लिए मंजूरी मांगेगा। काउंसलर शब्बीर के अनुसार वे सभी पेशे से पेंटर थे और अजमान के न्यू सनाया क्षेत्र नंबर दो में रह रहे थे। उन्होंने कहा कि पेंटिंग का काम के लिए ठेकेदार एमडी राणा के साथ साइट पर जाने के दौरान उनकी कार में आग लग गई। उनके शवों को पोस्टमार्टम के लिए अबू धाबी सेंट्रल मुर्दाघर ले जाया गया है। हो सकता है कि कार ने नियंत्रण खो दिया हो और सड़क अवरोध से टकरा गई हो या कार के अंदर धूम्रपान करने से ज्वलनशील पदार्थ के संपर्क में आने से आग लग गई हो। पीड़ितों के परिवार शोक में हैं। अबू धाबी में बांग्लादेश दूतावास और दुबई में महावाणिज्यिक दूतावास ने परिवारों को संवेदना भेजी है।
वह बता दें, इससे पहले भी यूएई में एक भीषण हादसा हुआ था, जिसमें एक अमीराती व्यक्ति की मौत हो गई थी। पुलिस ने इसके बारे में कहा था कि जिस पिकअप ट्रक से वे यात्रा कर रहे थे, वो ट्रैफिक सिग्नल से टकरा गया, जिससे एक अमीराती व्यक्ति की मौत हो गई और एक अन्य घायल हो गया। रिपोर्ट में रास अल खैमा पुलिस के यातायात और गश्ती विभाग के कार्यवाहक निर्देशक कर्नल डॉक्टर मोहम्मद अल बहार के हवाले से कहा गया कि दोनों की कार चौराहे के पास मुड़ गई और फिर खंभे से टकरा गई। दुर्घटना की रिपोर्ट मिलते ही इमरजेंसी की जो टीमें थी वो घटनास्थल पर पहुंची। ड्राइवर उसके साथी को तुरंत अस्पताल ले जाया गया। पैरामेडिक्स ने अमीराती यात्री को बचाने की कोशिश की, लेकिन गंभीर चोटों के कारण उसने अपना दम तोड़ दिया। रिपोर्ट में कहा गया कि ड्राइवर को चोट लगी है, लेकिन उसकी हालत स्थिर बताई गई। तो एक और एक्सीडेंट अबू धाबी में हुआ, जहां पर पांच लोगों की मौत हो गई और पांचों जो हैं वो बांग्लादेशी थे। तो ये थी तमाम जानकारी, बने रहिए ऐसी तमाम खबरों के लिए uae khabar पर।